अनोखा गाउं जहां पर स्त्री पुरुष के साथ पशुबक्षी सभी अंधे आखों की रोश्नी के बिना ये दुनिया बेरंग है जो लोग देख नहीं सकते ये बात उनसे बहतर कौन बता सकता है आखों के बिना जिन्दगी के किसी भी सुख का आनन नहीं ले सकते है जिन लोगों के पास आखों की रोश्नी नहीं है उनको कई प्रकार की परिशानी का सामना करना पड़ता है आज आपको एक ऐसे अनोखे गाउं के बारे में बताने जा रहे हैं जहाँ पर सभी लोग अंधे हैं आपको ये जानकर ताज़ुब होगा कि यहाँ पर इनसान के साथ साथ पशु और पक्षी भी अपनी आखों की रोश्नी खो चुके हैं ये सुनकर भले ही आपको यकीन ना हो लेकिन ये बिल्कुल सच है मेक्सिको के प्रशान्त महासागरिय शेत्र में डिल्टबैग नाम का एक गाउं है इस गाउं में करीब साथ जोपनियां हैं जहाँ तीन सो के करीब रेड इंडियन्स रहते हैं आपको ये जानकर हैरानी होगी कि इस गाउं में किसी के घर में ना तो बिजली है और ना ही दीपक है इन लोगों को दिन और रात में कोई अंतर नहीं लगता ऐसा कहा जाता है कि यहाँ पर पक्षियों के शोर के कारण लोगों को सुबह का एहसास होता है जिसके बाद वो रोजी रोटी के तलाश में निकल जाते हैं और जब पक्षियों का शोर सुनाई देना बंध हो जाता है ये समझ जाते हैं कि अब रात होने वाली है फिर सभी लोग अपनी अपनी जोपडियों में चले जाते हैं यहां के लोग पत्थर की बनी जोपडियों में रहते हैं और पत्थरों पर ही सोते हैं जापुटेक जाती के ये लोग घने जंगलों के बीच रहते हैं और सभ्यता और विकास से काफी दूर हैं यहाँ पैदा होने वाले बच्चे आम बच्चों की तरह पूरी तरह सामान्य होते हैं लेकिन कुछ सब्ता के बाद ही वो भी अंधे हो जाते हैं सरकार को जब इन लोगों के इस बिमारी के बारे में मालूम हुआ तो उनका इलाज करने की कोशिश की गई लेकिन ये बेकार रहा सरकार ने इन लोगों को दूसरे स्थानों पर बसाने की कोशिश की लेकिन उनका शरीर उनको कहीं और बसाने के हिसाब से अनुकूल नहीं था इसके लिए उनको उनके खाल पर छोड़ देना पड़ा अगर आपको ये विडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और इसी तरह के इंट्रेस्टिंग विडियो देखने के लिए हमारी चैनल को अभी सब्सक्राइब करें